साल का पहला सूरी ग्रहन कल रविवार को सुवह 9 बच कर 15 नट पर शुरू होगा और दो फ़र बाद 3 बच कर 4 नट तक रहेगा इस ग्रहन का मज़े 12 बच कर 10 नट के आसपास रहेगा जिसमें सूरी एक फायर रिंग की रूप में नजर आएगा 21 जून यानी कल रविवार को पढ़ने वाले ग्रहन का सुतक काल आज रात 9 बच कर 15 नट से सुरू हो जाएगा हिंदु धर में आस्था रखने वाले लोग सुतक काल मानते हैं इस दौरान पूजा घर और मंदिरों के पट बन रहते हैं ग्रहन सुतक काल समाप खोले पर लोग फिर मंदिर और सुजा घरों को खोलेंगे जो कि सक्कारियों के अनुसार किसी वी फूर्ण ग्रहन के सुरू होने से 12 घंटे पहले और ग्रहन के 12 घंटे के बाद का समय ग्रहन सुतक काल कहलाता है माननता है कि इस दोरान मंदिरों में पूजा पार्ट या कोई सुभरकार नहीं किया जाता 21 जुन को सुभव 9 बस कर 15 मिनट पर ग्रहन शुरू हो जाएगा और 12 बस कर 10 मिनट पर 2 खर्ण पर फुर्ण ग्रहन दिखेगा इस दोरान कुछ देर के लिए हलका अंधेरा का शाजा जाएगा इसके बाद 3 बस कर 4 जट तक ग्रहन समाप होगा यानि यह ग्रहन करी 6 घंटे लंबा होगा लंबे ग्रहन की वज़ा से पूरी दुनिया में इसकी चर्चा हो रही है प्रोना संकत काल को लेकर इस ग्रहन को विनास्काडी माना जा रहा है वेकानिकों का कहना है कि एक ही महिने में दो-दो सुड़ ग्रहन का लगना ग्रहन छत्रों की क्याल के हिसाब से सही नहीं हो इसका दुन सभाव भी देखने को मिलेगा तब से अगिस दभाव भी दाशी वालो पर दिखे दा पर विला वाले घरों को रौशन तो कर देएं बच्चों का भविश्य भी समाते हैं चिकू तुमने बड़ा रॉल मिलाय तो मुझे लगा क्या लगा लगा कि सेल्फी दो बंती है चाचू मेरा टैलेंट सेल्फी में फिटनी होगा ओ सेल्फी में दो फिटोगया गाडी में फिटोगा 105-degree super wide selfie on vivo v19 लोगों के घर में जाकना छोडिये मकिजा तु भी अमने घर में सेफ पेंटिंग करा ले शूटिंग के लाहक होगा तेरा घर Asian Paints Safe Painting Service Mist Call Day 80504-80504 पे वाँ वाँ वाँ